हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sleepy Classes में। तो आज के Pre-Mix में पाँच क्वेश्चंस रहेंगे Environment से रिलेटेड, जिसमें आपके कुछ कंसेप्चुअल नेचर के क्वेश्चन देखेंगे, कुछ स्टैटिक नेचर के देखेंगे और कुछ हम करंट अफेयर रिलेटेड क्वेश्चन देखेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट है prelims पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आप UPSC का ट्रेंड फॉलो कर रहे हैं तो बहुत इजीली आप बता सकते हैं कि पिछले कुछ सालों में Environment के क्वेश्चंस आपके बढ़ रहे हैं। एंड सिंस जो आपका इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज का prelims एग्जाम है वो आपका Civil Services के साथ होता है, तो कहीं ना कहीं आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि गुड नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। तो इंपॉर्टेंट है कि आप इसे अच्छे से प्रिपेयर करें। बहुत ही एक तरीके से डिसाइडिंग फैक्टर का ये रोल प्ले कर सकता है कि आप कट ऑफ के इस पार हैं उस पार। तो आइए देखते हैं किस तरीके की आपकी प्रिपरेशन है, क्या लेवल है। शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ, जहां पर बहुत ही सिंपल सी बात की जा रही है कोरल रीफ्स के बारे में। तीन स्टेटमेंट्स आपको दी गई हैं, पूछा जा रहा है यहाँ पर कौन कौन सी करेक्ट है और उसी से रिलेटेड आपको चार कोड्स प्रोवाइड किए गए हैं। स्टेटमेंट वन देखते हैं, कह रहे हैं जो आपके कोरल रीफ्स हैं नेचुरली कलरफुल रहते हैं बिकॉज ऑफ द एल्गी, जो कि उसके अंदर ही रहती है और उसे खाना भी प्रोवाइड करती है। सेकंड में कह रहे हैं कोरल रीफ्स के बारे में कि कवर करते हैं less than one percent of the ocean but they are home to almost twenty five percent of all known marine species. Third में कह रहे हैं रीफ वॉच मरीन कंजर्वेशन कि ये एजेंसी है ministry of environment forest and climate change की और ये मरीन कंजर्वेशन पर काम कर रही है सिंस 1993। तो तीन स्टेटमेंट्स दी गई हैं। इस तरीके के क्वेश्चन आपके 2018 या आई थिंक 2017 के एग्जाम में भी पूछे गए थे, तो वहीं से आपके लिए क्वेश्चन तैयार किया गया है। थोड़ा सोचिए इसके बारे में, फैक्ट्स पूछे गए हैं, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं हम इस क्वेश्चन को। तो देखिए पहली स्टेटमेंट में तो बहुत सिंपल सी चीज़ बताई गई है और ये अगर आपने कोरल रीफ्स के बारे में पढ़ा हो तो इजीली आप बता सकते थे कि पहली स्टेटमेंट तो करेक्ट है ही कि जो एल्गी की प्रेजेंस रहती है उसके अंदर वही वहाँ पर उसे हेल्प करती है कलरफुल दिखने में और साथ के साथ उसे फूड भी प्रोवाइड करती है। सेकंड में भी बिल्कुल करेक्टली बताया गया है कि कोरल रीफ्स आपके कवर करते हैं less than one percent of the ocean, but ये आपका होम है और to almost twenty five percent of the known marine species. But जो थर्ड स्टेटमेंट में बात हो रही है रीफ वॉच मरीन कंजर्वेशन के बारे में कि ये एजेंसी है ministry of environment forest and climate change की, तो ये स्टेटमेंट आपकी गलत है। बेसिकली ये आपका सिर्फ एक एनजीओ है, ठीक है जी, जो कि ये मरीन कंजर्वेशन पर काम कर रहा है 1993 से। तो पहली दो स्टेटमेंट्स आपकी यहाँ करेक्ट है, तो उसके आधार पर सी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। फैक्चुअल नेचर का क्वेश्चन था, इस तरीके के स्ट्रेट फॉरवर्ड फैक्ट्स पूछ लिए जाते हैं और कोरल रीफ्स तो वैसे भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो बेसिकली बहुत एक क्रूशियल रोल प्ले करते हैं coral reefs in supporting flora and fauna of the marine ecosystem. और साथ के साथ इन्हें क्या कहा जाता है, rain forest of the sea. क्यों? क्योंकि जो हमने सेकंड स्टेटमेंट में फैक्ट डिस्कस किया। इसके अलावा ये बेसिक्स इन्फॉर्मेशन है, काफ़ी चीज़ें यहाँ पर कवर हुई हैं, फैक्ट्स कवर हुए हैं कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट है कोरल रीफ्स के लिए, किस तरीके के कंजर्वेशन प्रोग्राम्स चल रहे हैं या क्यों ज़रूरत है कंजर्वेशन की। तो इसे वीडियो पॉज कीजिए, अच्छे से पढ़ लीजिए।
और अपने नोट्स में भी कंपाइल कर लीजिए। और क्या इंपॉर्टेंट है, जो हमने बात की रीफ वॉच मरीन कंजर्वेशन के बारे में, तो अंडमान आइलैंड्स में ऑपरेट कर रहे हैं और मरीन कंजर्वेशन पर काम कर रहे हैं 1993 से। तो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि इंडिया के कौन कौन से ऐसे कंजर्वेशन प्रोग्राम्स हैं जो कि कोरल रीफ्स पर काम कर रहे हैं, उनके बारे में देखिए, पढ़िए अच्छे से। आपको क्वेश्चन किसी भी तरीके से आए तो आप एटलीस्ट एक अच्छा अटेम्प्ट तो वहां देख सकें। ठीक है जी, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बहुत सिंपल सी चीज पूछी गई है, सिंपल सा कॉन्सेप्ट है लिमिटिंग फैक्टर्स का इन इकोलॉजी, और उसी से रिलेटेड आपको तीन स्टेटमेंट्स दी गई हैं, चार कोड्स प्रोवाइड किए गए हैं, बताना है इन स्टेटमेंट्स में से करेक्ट कौन कौन सी है। पहले में कह रहे हैं लिमिटिंग फैक्टर्स आपके कॉज करते हैं competition between the individuals of a species population. Second में कह रहे हैं एक्सट्रीम सनलाइट आपकी रेन फॉरेस्ट के लिए लिमिटिंग फैक्टर है, और थर्ड में कह रहे हैं मॉइस्चर आपका रेन फॉरेस्ट के लिए एक लिमिटिंग फैक्टर है। तो दोनों में ही आपके रेन फॉरेस्ट की बात हो रही है। तो अब आपको अगर लिमिटिंग फैक्टर का कॉन्सेप्ट पता होगा तभी आप बता सकते हैं कि इनमें से कौन सी सेकंड और थर्ड में से पर्टिकुलरली कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। तो वीडियो पॉज कीजिए, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस कॉन्सेप्ट को। तो देखिए लिमिटिंग फैक्टर के बारे में बात हो रही है, तो क्या रहते हैं फैक्टर इकोलॉजी में कि जो कि किसी एक पर्टिकुलर इकोलॉजी में जितने भी आपके स्पीसीज रहेंगे उनकी पॉपुलेशन की ग्रोथ को रोकने की कोशिश करेंगे। ठीक है जी। अब जैसे कि जो पहली स्टेटमेंट में बात हो रही है कि कंपटीशन आपका कॉज करते हैं between individuals of a species population, correctly बताया गया है कि कौन ज़्यादा देर तक सर्वाइव करेगा। और जो सेकंड स्टेटमेंट बात हो रही है रेन फॉरेस्ट के लिए, तो रेन फॉरेस्ट के लिए आपकी एक्सट्रीम सनलाइट इंपॉर्टेंट नहीं है, और उसी के आधार पर ये एक तरीके का लिमिटिंग फैक्टर का रोल प्ले करता है कि रेन फॉरेस्ट को आपकी एक्सट्रीम सनलाइट की जरूरत नहीं होती ग्रो करने के लिए, अगर एक्सट्रीम सनलाइट रहेगी तो वो अच्छे से ग्रो नहीं कर पाएगा। तो यहाँ पर आपकी सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है और फर्स्ट भी करेक्ट है। बट थर्ड में जो बात हो रही है मॉइस्चर के लिए, तो मॉइस्चर तो बहुत इंपॉर्टेंट है रेन फॉरेस्ट के लिए, वो एक लिमिटिंग फैक्टर तो नहीं रहेगा। तो यहाँ पर आपकी फर्स्ट और सेकंड करेक्ट है और उसी के आधार पर बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। वही चीज़ आपको यहाँ पर भी समझाई गई है कि किस तरीके से आपका एक्सेसिव सनलाइट रेन फॉरेस्ट के लिए लिमिटिंग फैक्टर रहेगा। ठीक है जी। तो कंसेप्चुअल नेचर का क्वेश्चन था। इस तरीके के क्वेश्चंस जो बेसिक बेसिक से कॉन्सेप्ट्स हैं जो कि आपके डे टू डे साइंस में भी डिस्कस होते हैं, उसके अलावा जो आपका शंकर IAS जो कि एक बहुत ही रिलायबल ग्रंथ है, वहाँ पर भी डिस्कशन की गई है इसके बारे में। तो इस तरीके के क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, सिंपल रहते हैं, कंसेप्ट के बारे में पता होगा तो बहुत ईजिली ऐसे क्वेश्चन आप वहाँ पर करेक्टली मार्क कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। थर्ड क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, करंट अफेयर बेस्ड क्वेश्चन है। बात हो रही है कि रिसेंटली कुछ आपके स्पीसीज सबसे पहली बार स्पॉट किए गए हैं इंडिया में। अब उसी से रिलेटेड आपको पेयर्स दिए गए हैं, किस फॉर्म में, स्पीसीज और फर्स्ट साइटेड इन की कौन सी लोकेशन में किए गए हैं।
तीन पेयर्स हैं, इन पेयर्स में से बताना है इनकरेक्ट कौन सा है और उसी के लिए आपको चार कोड्स यहाँ प्रोवाइड किए गए हैं। तो बिल्कुल ही करंट अफेयर बेस्ड क्वेश्चन है। पहले में बात हो रही है हिमालयन सेरो के बारे में, जम्मू कश्मीर। फिर बात हो रही है the striped hair streak Arunachal Pradesh, और थर्ड में बात हो रही है विलो वॉबलर ईस्टर्न घाट्स। तो अगर आप करंट अफेयर्स अपने रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं, एक डेढ़ साल के आपने पढ़ रखे हैं अच्छे से, प्रीलिम्स का समय नज़दीक भी आ रहा है, अब तो आपके टिप्स पर भी होने चाहिए। तो जब न्यूज़पेपर में हेडिंग आती है तो वहीं पर ही ये चीज़ें डिस्कस हो जाती हैं, तो बहुत ईजी है उस तरीके से देखा जाए तो। यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, डिस्कस करते हैं फिर हम इस क्वेश्चन को। तो देखिए पहले में जो हिमालयन सैरो के बारे में बात हो रही है तो आपका जम्मू एंड कश्मीर में नहीं, ये आपका हिमाचल प्रदेश में स्पीति रीजन है, वहाँ पर स्पॉट किया गया था। तो पहला तो आपका गलत हो गया पेयर। सेकंड में स्ट्रिप्ड हेयर स्ट्रीक के बारे में बात हो रही है तो ये अरुणाचल प्रदेश में ही स्पॉट किया गया था। थर्ड में बात हो रही है विलो वॉबलर के बारे में, तो ये आपका ईस्टर्न घाट्स में नहीं, आपका तिरुवनंतपुरम में स्पॉट किया गया था। तो फर्स्ट और थर्ड पेयर आपका इनकरेक्ट है और उसी के आधार पर सी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। और इस तरीके के क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं। आप पुराने एग्जाम्स, आप जो अपना UPSC के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं उसे भी देखेंगे तो वहाँ पर आप इजीली दे सकते हैं ऐसे क्वेश्चंस। ठीक है जी। तो factual as well as current affair nature का क्वेश्चन था आपका। डिफिकल्टी लेवल हम कह सकते हैं मीडियम हार्ड के बीच में रहेगा कि कई बार इतने फैक्ट्स हम रिटेन नहीं कर पाते हैं। तो बेसिकली हिमालयन सेरो आपका ये हिमालयन कोल्ड डेजर्ट रीजन में सबसे पहली बार देखा गया है और यहाँ पर जो बायोलॉजिस्ट हैं वो इसे डिस्क्राइब करते हैं इस हिमालयन सेरो को as a resembling a cross between goat, donkey, cow and a pig. Image आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इसके बारे में बात करें तो ये मीडियम साइज्ड मैमल है with large head, thick neck and short limbs, long mule like hairs, और जो बेसिकली इसमें आपका कोट भी रहता है ऑफ अ डार्क हेयर। तो ये आपका हर्बीवोरस नेचर का रहता है और एल्टीट्यूड मेंशन किया गया है कहाँ पर ये पाया जाता है, 2000 मीटर से लेकर 4000 मीटर तक। और ये आपके पाए जाते हैं eastern central as well as western Himalayas में, not in the trans Himalayan region. तो इसीलिए जब आपका सबसे पहले स्पॉट किया गया तो काफ़ी आश्चर्यचकित वाली बात थी कि आपका ये हिमाचल के स्पीति रीजन में पाया गया। ठीक है जी। और जो हमने बात की थी आपके स्ट्रिप्ड हेयर स्ट्रीक के बारे में, एक तरीके की बटरफ्लाई है जो कि विजयनगर, जो कि आपका अरुणाचल प्रदेश में है, म्यांमार को बॉर्डर करता है, वहाँ पर सबसे पहले ये स्पॉट किया गया था। और ये आपका हाइनन प्रोविंस ऑफ चाइना में सबसे पहले इसकी रिकॉर्ड की गई थी इस स्पीसीज को। और इंडिया की अब जो आपकी बटरफ्लाई की स्पीसीज है वो 1327 तक पहुँच चुकी है फ्रॉम द 1318, जो कि 2015 में थी। ठीक है जी। और क्या बात की थी हमने विलो वॉबलर के बारे में, तिरुवनंतपुरम में सबसे पहले स्पॉट किया गया। खास बात क्या है कि लॉन्गेस्ट माइग्रेटिंग बर्ड है in the 10 grams warblers weight category. ठीक है जी। बहुत डिफिकल्ट रहता है आइडेंटिफाई करने के लिए क्योंकि बहुत ही स्मॉल साइज रहता है और जो इसका प्लमेज कलर है वो चेंज करता है ट्वाइस अ ईयर। इमेज आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो करंट अफेयर बेस्ड क्वेश्चन था तो इसलिए इंपॉर्टेंट है कि करंट अफेयर्स अपने डेली बेसिस पर रिवाइज करें और इसीलिए हमारा डीएनडी इनिशिएटिव और ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डेली आपकी न्यूज़ वहाँ पर डिस्कस की जाती है, जो उससे रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन है जो कि आपको प्रीलिम्स के तौर पर पूछी जा सकती है, इन सभी का एनालिसिस किया जाता है। ठीक है जी। तो रेगुलरली फॉलो कीजिए इस इनिशिएटिव को।
फोर्थ क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बहुत ही सिंपल सी एक चीज पूछी गई है, रामा देवरा बट्टा वल्चर सेंचुरी इंडिया की अकेली ओनली वल्चर सेंचुरी है। पूछ रहे हैं इनमें से कौन से स्टेट्स में है, तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है ये तो। तो चार ऑप्शंस हैं, Madhya Pradesh, Tamil Nadu, Kerala as well as Karnataka. थोड़ा सोचिए इसके बारे में, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, डिस्कस करते हैं फिर इस क्वेश्चन को। तो यहाँ पर आपकी करेक्ट ऑप्शन है कर्नाटका। तो देखिए अब ये इंपॉर्टेंट किस तरीके से एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि बेसिकली जो ये अकेली इंडिया की वल्चर सेंचुरी है कर्नाटका में लोकेटेड है, पहली बात तो रामनगरा डिस्ट्रिक्ट में, और इसे अब नोटिफाई कर दिया गया है as a eco sensitive zone, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट इसके लिए प्रोटेक्टिव बैरियर था, जो कि इसके ज़रूरत भी थी। तो इसके चलते क्यों किया गया कि पहली बात जो आपका काफ़ी क्लोज है बेंगलुरु के, और जिस तरीके से वहाँ पर एक्सपेंशन हो रही है इंडस्ट्रीज़ की, तो वहाँ पर ये हिंडर कर रहा है इस पर्टिकुलर सेंचुरी के आ, हम कह सकते हैं एक्टिविटीज़ में, तो वहीं पर इसे इसीलिए इको सेंसिटिव जोन के तरीके से नोटेशन दे दी गई है। टोटल ज्योग्राफिकल एरिया आपका यहाँ पर मेंशनड है, ठीक है जी। उसके अलावा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हैं आपके इस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड कि एक रेस्क्यू सेंटर फॉर वल्चर्स ये आपका सेटअप किया जाएगा कहाँ पर, बिहार के वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में, वहाँ की जो गनौली रेंज है, ताकि जो नंबर ऑफ वल्चर्स हैं उसकी जो हम कह सकते हैं संख्या है उसे और ज़्यादा बढ़ाया जा सके। वहीं बात करें इस पर्टिकुलर वल्चर सेंचुरी के बारे में, क्यों ये इंपॉर्टेंट है, तो बेसिकली ये यहाँ पर आपके एंडेंजर्ड और endemic Indian white backed vulture and long billed vultures आपके पाए जाते हैं और वो नेचुरली ब्रीड भी करते हैं। तो अगर आपको डायरेक्टली इस सेंचुरी से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाए जहाँ पर स्टेटमेंट दी हो और इस तरीके की स्टेटमेंट वहाँ पर मेंशन हो, तो आप इजीली बता सकते हैं कि वो करेक्ट है। और साथ के साथ अगर आपको इस तरीके का क्वेश्चन आए कि कौन सी ऐसी जगह है या हम कह सकते हैं कौन सा ऐसा रिजर्व है जहाँ पर आपका रेस्क्यू सेंटर सेटअप किया जाएगा, तो ऐसे क्वेश्चंस आपके UPSC नहीं तो एटलीस्ट स्टेट civil services में तो पूछ ही लिए जाते हैं। ठीक है जी, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आज का फाइनल क्वेश्चन, तो बात हो रही है कि इन रिसेंट ईयर्स जो आपका हिमालयन ट्रिलियम है काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया है, माना जाता है the most traded commercial plants of the Himalayan region. अब पूछ रहे हैं कि इनमें से कौन से रीजन के लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहले में कह रहे हैं क्या उसका यूज़ है टेक्सटाइल फाइबर में, सेकंड में कह रहे हैं क्या उसका यूज़ है बायोडीजल में, या थर्ड में कह रहे हैं क्या उसका यूज़ है पल्प फॉर पेपर इंडस्ट्री में, या फिर फोर्थ में कह रहे हैं कि हाई मेडिसिनल क्वालिटी है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन आपको दी गई हैं, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, करंट अफेयर रिलेटेड क्वेश्चन है, फिर डिस्कस करते हैं हम इस क्वेश्चन को। तो ये है because of its high medicinal quality. ठीक है जी, फैक्चुअल नेचर क्वेश्चन था, डिफिकल्टी लेवल हम इजी, इजी में कह सकते हैं। तो जो हिमालयन ट्रिलियम है ये आपका पाया जाता है इंडिया, भूटान, नेपाल और चाइना में, और एक बहुत ही नेचुरल सोर्स माना जाता है ऑफ अ स्टेरॉइडल सेपोनिन्स, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं आपके इस तरीके के ड्रग्स में। ये प्लांट काफ़ी पॉपुलर है आपके ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन में, और इसी चक्कर से अब इसे डिक्लेयर कर दिया गया है एंडेंजर्ड की कैटेगरी में आ चुका है इन द आईयूसीएन list. अब क्यों इतना आ चुका है? क्योंकि बहुत ज़्यादा ये डिमांड में है, बहुत ज़्यादा इसकी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ हैं और इस तरीके से ये इतना ज़्यादा हाई डिमांड में है कि जो इसका एक किलोग्राम का अगर हम कह सकते हैं क्वांटिटी है तो वो आपको तीन से पाँच हज़ार में मिलती है। तो ये आपका एंडेंजर्ड में डिक्लेयर कर दिया गया है और उसी तरीके से आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट भी है। इमेज आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर दी गई है, ठीक है जी। तो ये थे आज के हमारे पांच क्वेश्चंस। आई होप आप में से सभी ने ही अच्छा स्कोर किया हो यहाँ पर, बट स्टिल जो भी आपका स्कोर रहा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिए। और इसी तरीके से रेगुलरली जो हमारे Initiatives हैं, डीएनडी का हो गया, ठीक है जी, एडिटोरियल हो गया, दोनों आपके ऑल्टरनेट डेज पर आते हैं। तो यहाँ से आपका जो न्यूज़पेपर वाला एफर्ट है बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। और फिर जो आपका टू मिनट का सीरीज़ है जिसमें इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स आपके डिस्कस किए जा रहे हैं prelims पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इन सभी Initiatives को देखिए और प्रीमिक्स के हेल्प से टेस्ट कीजिए कि आपकी प्रिपरेशन का लेवल क्या है, कि क्या आप ये सारी इन्फॉर्मेशन रिटेन कर पा रहे हैं या जो आपका prelims का एग्जाम नज़दीक आ रहा है उसमें किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो क्या वहाँ पर अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। तो यहाँ पर आपके लिए एक प्रैक्टिस मैच सेट किया गया है, ठीक है जी। दिन के पाँच क्वेश्चन रहते हैं, हार्डली फिफ्टीन मिनट्स का लेक्चर रहता है, तो रेगुलरली इस इनिशिएटिव को फॉलो कीजिए। और जाने से पहले एक और पीस ऑफ इन्फॉर्मेशन, हमारे बैच फोर के कोर्सेज की एक्सटेंड कर दी गई है एनरोलमेंट डेट। पीसीएम जिसमें आपका जीएस कंपोनेंट कवर किया जाएगा, फिर आपका सोशियोलॉजी कंपोनेंट है, पीएसआईआर ऑप्शनल कंपोनेंट है, and then comes your essay component जो कि मेन आंसर राइटिंग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंस्टॉलमेंट प्लान्स रखे गए हैं इसमें, सारी डिटेल्स हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल हैं। आपकी कोई भी क्वेरीज हो तो हमें कॉल कीजिए इस नंबर पर, हम पूरी कोशिश करेंगे आपकी हर एक क्वेरी को यहाँ पर रिजॉल्व करने की, ठीक है जी। सो आज के लिए इतना ही। All the very best and have a good night.